Welcome to our YouTube channel civil services dream. तो फ्रेंड्स, आज हम लोग जनरल स्टडी में history के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उन्हें आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, फिरोज़ तुगलक द्वारा स्थापित दारुशिफा क्या था? एक दानशाला, एक खैराती अस्पताल, एक पुस्तकालय या फिर तीर्थ यात्रियों के लिए एक अतिथि गृह। क्वेश्चन वन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, एक खैराती अस्पताल। फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित दारुशिफा जो है वो एक खैराती अस्पताल है। फिरोज शाह तुगलक ने अनेक जन कल्याणकारी कार्य संपन्न किए और उसने दारुशिफा नामक एक खैराती अस्पताल की स्थापना भी की और उसमें इसने कुशल हकीम भी रखे। ठीक है, तो क्वेश्चन वन का जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी है, एक खैराती अस्पताल। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन टू में है, निम्नलिखित में से कौन आलवार संत नहीं था? तो ऑप्शंस हैं पो, पोएगई, तिरुज्ञान, पूडम, तिरुमंगई। क्वेश्चन टू का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, तिरुज्ञान। देखिए क्या है कि छठी छठी शताब्दी ईस्वी जो थी उसमें भक्ति आंदोलन का प्रारंभ तमिल क्षेत्र से हुआ था, जो कर्नाटक और महाराष्ट्र में फैल गया। भक्ति आंदोलन का विकास बारह अलवार वैष्णव संतों और तिरसठ, बारह अलवार वैष्णव संत थे और तिरसठ नैनार शैव संत थे। ठीक है, इन, इन्होंने जो है ये भक्ति आंदोलन का प्रारंभ किया था। और प्रश्न में जो पूछा गया है तो उसमें जो अलवार संत हैं उसमें पोईगई, पूडम और तिरुमंगई ये तीनों अलवार जो है संत में आते हैं। तिरुज्ञान जो है ये नैनार शैव संतों के में आते हैं। ठीक है, तो इसमें जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी है, तिरुज्ञान। ये किसमें आते हैं? ये नैनार में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन थ्री में है, निम्नलिखित में से किसने जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह किया था? चार यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, आसिफ खां, खुर्रम, महाबत खां, खुसरो। तो इसके जो है कूट देख लेते हैं, केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल तीन और चार, केवल दो, तीन और चार। तो क्वेश्चन थ्री का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन केवल दो, तीन और चार। अकबर का उत्तराधिकारी सलीम हुआ जो तीन नवंबर सोलह सौ पाँच को, तीन नवंबर सोलह सौ पाँच ईस्वी को निरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर बादशाही गाजी की उपाधि, मतलब ये सब ये उपाधि धारण करके वो गद्दी पर बैठा। ठीक है, तो उत्तराधिकारी जो है वो सलीम हुआ था। और इसी के समय में जो प्रमुख विद्रोह हुए थे वो कौन कौन से थे? खुसरो का विद्रोह जो हुआ था वो सोलह सौ छः में हुआ था। ठीक है, खुर्रम शाहजहां का जो विद्रोह हुआ था वो सोलह सौ छब्बीस ईस्वी में हुआ था खुर्रम का। महावत खां का जो विद्रोह हुआ था वो सोलह सौ सोलह सौ छब्बीस इनका नहीं है जो खुर्रम है। ठीक है, तो इनका जो है आता है सोलह सौ तेईस या चौबीस के आसपास।
और फिर है महाबत खां, इनका विद्रोह जो है वो सोलह सौ पच्चीस छब्बीस के बीच में आता है, ठीक है। तो ये सब जो है इनमें तीन लोग थे, आसिफ खां, खुर्रम सॉरी महाबत खां, खुर्रम और खुसरो। तो इन तीनों ने जो है जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह किया था, तो इसलिए ऑप्शन सही जो है वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन फोर में है जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरुद्ध में निम्नलिखित में से किसने वायसराय के कार्य परिषद से त्यागपत्र दे दिया था? ऑप्शन हैं रविंद्रनाथ टैगोर, मदन मोहन मालवीय, सर शंकर नायर, उपर्युक्त तीनों। क्वेश्चन फोर का जो सही आंसर है वो है option C, sir Shankar Nair. Jallianwala Bagh हत्याकांड के विरोध में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद के जो सदस्यता थी, मतलब उसमें सदस्यता में शामिल जो सर शंकर नायर थे, उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। इसी के साथ ही ये तो जो है वायसराय की जो जो परिषद थी उसमें इनकी सदस्यता थी, तो उन्होंने सर शंकर नायर ने जो है त्याग पत्र दे दिया था जलियांवाला बाग हत्याकांड के दौरान। इसी के साथ ही कई सारे और लोग भी थे, जैसे इसी हत्याकांड के दौरान में जो महात्मा गांधी को अंग्रेज़ों के द्वारा कैसर हिंद की जो उपाधि मिली थी वो भी उन्होंने वापस कर दी। जमनालाल बजाज को राय बहादुर की उपाधि मिली थी और साथ ही साथ रविन्द्रनाथ टैगोर को सर यानी नाइटहुड की जो उपाधि मिली थी, ये सब भी वापस लौटा दी गई अंग्रेज़ों को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन फाइव में है चंपारण में तिनकठिया प्रथा का तात्पर्य था। ऑप्शंस हैं तीन बटे दो भूभाग पर नील की खेती करना, तीन बटे उन्नीस, तीन बटे बीस भूभाग पर नील की नील की खेती करना, तीन बटे उन्नीस भूभाग पर नील की खेती करना, तीन बटे अट्ठारह भूभाग पर नील की खेती करना, या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन फाइव का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, तीन बटे बीस भूभाग पर नील की खेती करना। जिस तरह चंपारण में आम के वन हैं, उसी तरह सन उन्नीस सौ सत्रह में वहाँ नील के खेत थे, ठीक है। और वहाँ के किसान अपनी ही ज़मीन के तीन बटे बीस भाग में नील की खेती उसके असल मालिकों के लिए करने के करने को कानून से बंधे हुए थे, ठीक है। उन्हें ये करनी पड़ती थी अंग्रेज़ों के जो है टाइम में। इसी वजह से इसे ही वहाँ का तिनकठिया कानून, तिनकठिया जो है प्रथा जो थी वो कही जाती थी, तीन बटे बीस भूभाग पर नील की खेती करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six. Question six में है डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना से कौन संबंधित था? ऑप्शंस हैं जस्टिस रानाडे, फिरोज शाह मेहता, बीजी तिलक, दयानंद सरस्वती। तो क्वेश्चन सिक्स का जो सही आंसर है वो है Option C, BG Tilak. Deccan educational society की स्थापना 1880 में हुई थी, ठीक है? 1880 में न्यू इंग्लिश स्कूल के प्रारंभ के साथ पुणे में ये की गई थी और इस संस्था के जो संस्थापक थे वो बीजी तिलक, वी के चिपलुंकर थे, ठीक है? और एम बी यहाँ पे जो है मतलब बीजी तिलक थे, वी के चिपलुंकर थे और गोपाल गणेश थे। तो इसके अलावा और भी कई लोग थे जो जो है इसकी स्थापना में इस, इसकी स्थापना में शामिल थे डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी के। और यहाँ पे याद रखने वाली बात यहाँ पे ये है कि जो जस्टिस रानाडे ऑप्शंस में दिए गए हैं, ये इनका भी नाम आता है, लेकिन ये सोसाइटी के संस्थापक नहीं थे, ठीक है। ये सोसाइटी के बल्कि ये पाँच जो संरक्षक रखे गए थे सोसाइटी के, उसमें से एक थे, ठीक है। तो ये संस्थापक में नहीं थे। बाकी जो क्वेश्चन सिक्स का जो सही आंसर है वो बीजी तिलक, जो कि संस्थापक में है, किसमें? डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन सेवन में है उन्नीस सौ सैंतीस में प्रांतों में मंत्रिमंडल के निर्माण के उपरांत कांग्रेस का शासन कितने महीने चला था? ऑप्शन हैं अट्ठाईस महीने, उनतीस महीने, तीस महीने या फिर इकतीस महीने। तो क्वेश्चन सेवन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, अट्ठाईस महीने। उन्नीस सौ सैंतीस में प्रांतों में मंत्रिमंडल का निर्माण उपरांत कांग्रेस का शासन, मतलब मंत्रिमंडल के निर्माण के उपरांत कांग्रेस का जो शासन है वो अट्ठाईस महीने चला। 1935 के भारतीय परिषद अधिनियम के अधीन उन्नीस सौ सैंतीस में 11 प्रांतों में चुनाव हुए, ठीक है। और इनमें से बम्बई, मद्रास और मध्य प्रांत, बिहार, संयुक्त प्रांत, उड़ीसा में कांग्रेस को पूर्ण बहुमत मिला। इसके अतिरिक्त असम और उत्तरी पश्चिमी प्रांत में भी कांग्रेस मिली जुली सरकार उसने बनाई। कांग्रेस का जो शासन था वो कुल 28 माह रहा। द्वितीय विश्व युद्ध में बिना भारतीयों से राय लिए भारत को युद्ध में शामिल कर दिया, उसको झोंक दिया गया था युद्ध में। और इसी के ही विरोध में कांग्रेस शासित पूरे जो नौ प्रांत थे उनकी सरकारों ने इस्तीफा दे दिया था, ठीक है। इसलिए टोटल जो शासन रहा प्रांतों में वो 28 महीने रहा था। और इस बात की भी बात की गई थी कि जो है जब ये युद्ध खत्म हो जाए तो उसके बाद जो भारत है उसको पूर्ण स्वतंत्रता का दर्जा दे दिया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन एट में है निम्नलिखित में से किस आंदोलन के साथ अरुणा आसिफ अली जुड़ी हैं? ऑप्शंस हैं सहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, व्यक्तिगत सत्याग्रह या फिर भारत छोड़ो आंदोलन। क्वेश्चन एट का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, भारत छोड़ो आंदोलन। अरुणा आसिफ अली भारतीय स्वतंत्रता सेनानी थी और इनके जन्म का जो नाम था वो अरुणा गांगुली था। इन्होंने उन्नीस सौ बयालीस, इन्हें 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान मुंबई के गोवालिया मैदान जो है वहाँ पे कांग्रेस का झंडा फहराने के लिए हमेशा याद किया जाता है, ठीक है। तो ये भी एक स्वतंत्रता सेनानी थी जो कि भारत छोड़ो आंदोलन में जो है इसके मतलब इसमें शामिल थी, ठीक है, उसी से ही संबंधित थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नाइन में है, किसने कहा था कि तिलक भारतीय अशांति के जनक हैं? ऑप्शंस हैं V Chirol, Valentine Chirol, Louis Fischer, Webb Miller या फिर लॉर्ड रीडिंग। तो क्वेश्चन नाइन का जो सही आंसर है वो है option A Valentine Chirol, V Chirol. ठीक है, वी चिरोल, वी चिरोल ने बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का जनक कहा था। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन टेन में है, आज़ाद हिंद फौज के अधिकारियों के लाल किले में चल रहे मुकदमे में उनके पक्ष से निम्नलिखित में से किसने वकालत की थी? ऑप्शंस हैं C R Das, Motilal Nehru, M A Jinnah या सर टीबू टी बी सप्रू। तो क्वेश्चन टेन का जो सही आंसर है वो है option D sir T B Sapru. Azad Hind Fauj के गिरफ्तार अधिकारियों में पी के सहगल हैं और कर्नल गुरुदयाल ढिल्लन एवं मेजर शहनवाज खां पर जो राजद्रोह का आरोप लगा करके दिल्ली के लाल किले पर नवंबर 1945 ईस्वी में मुकदमा चलाया गया था। तो आज़ाद हिंद फौज के जो अभि के अभियुक्तों की तरफ से तेज बहादुर सप्रू और जवाहरलाल नेहरू, भूलाभाई देसाई एवं के एन काटजू ने पैरवी की थी। ठीक है, तो इन वकीलों की वकीलों की ये जो समूह था उसमें जो अध्यक्षता थी वो भूला भाई देसाई ने की थी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो यहीं पे ही एंड होती है। Thanks for watching.